फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग समझते हैं HDFC bank में अगर आपका अकाउंट है तो स्टेटमेंट को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। आपका बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले HDFC का जो नेट बैंकिंग अकाउंट है उसको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेंगे अकाउंट का, उस पर हमें क्लिक करना है। अकाउंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको इंक्वायर बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे आप लोगों को यहाँ ऑप्शन मिल जाएंगे स्टेटमेंट डाउनलोड करने के लिए। आप लोग देख सकते हैं स्टेटमेंट करंट मंथ और प्रीवियस मंथ, यानी कि लास्ट मंथ का और जो अभी मंथ चल रहा है उस मंथ का आप लोग यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको उनसे भी पुराना यानी कि जो लास्ट फाइव ईयर टेन ईयर का आपको डाउनलोड करना है तो यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन मिल जाता है, उस पर हमें क्लिक करके आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे लास्ट फाइव ईयर पे क्लिक करता हूँ। उस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना अकाउंट को सिलेक्ट करना है। अगर आपका जो नेट बैंकिंग आईडी है उस पर एक से ज़्यादा अकाउंट लिंक किया गया है तो यहाँ पे आपको अपना अकाउंट को सिलेक्ट करना है कि कौन से बैंक अकाउंट का आपको स्टेटमेंट डाउनलोड करना है, उसको हमें सिलेक्ट करना है। मैंने यहाँ पे मेरा जो अकाउंट है उसको सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर आपको मंथ सिलेक्ट करना है कि कौन से मंथ को आपको डाउनलोड करना है। अगर आप लोग सिलेक्ट डेट रेंज लिखा है उस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने डेट सिलेक्ट करने के लिए ऑप्शन आ जाएंगे। आप अपने हिसाब से यहाँ पे क्लिक करके कोई भी डेट सिलेक्ट कर सकते हैं। वो यहाँ पे अपना जो स्टेटमेंट है वो आ जाएंगे इसके हिसाब से। तो यहाँ पे हमें अलग-अलग जो है फॉर्मेट मिल जाता है। जैसे आप सिलेक्ट फॉर्मेट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि आपका जो स्टेटमेंट है वो किस फॉर्मेट में आपको चाहिए। तो यहाँ पे आप टेक्स्ट में है, पीडीएफ में है, एक्सेल में है, तो इस तरह से आप लोग सिलेक्ट करके यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे जैसे ही डाउनलोड बटन पे क्लिक करता हूँ तो आपको यहाँ पे कैप्चा फिल करने के लिए पूछेंगे। कैप्चा फिल करने के बाद जो है आपका रिक्वेस्ट चले जाएंगे और एक दो मिनट के अंदर जो है आपका स्टेटमेंट डाउनलोड करने के लिए ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पर मैंने कैप्चा फिल करके क्लिक किया है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। तो इस तरह से आ गया हमारे पास नोटिफिकेशन। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि हमारा जो अकाउंट है उसके सामने यहाँ पे प्रोसेस का ऑप्शन अभी दिख रहा है। जैसे हम लोग रिफ्रेश करते हैं यहाँ से तो डाउनलोड करने के लिए हमारे सामने ऑप्शन आ जाएंगे। जैसे हम डाउनलोड बटन पे क्लिक करते हैं तो हमारा स्टेटमेंट डाउनलोड हो जाएगा। तो इस तरह से फ्रेंड आप लोग अपना जो बैंक है उसका स्टेटमेंट जो है डाउनलोड करना चाहते हैं तो बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट आप घर बैठे डाउनलोड कर सकते हैं। तो I hope friend कि आप लोगों को समझ में आ गया है कि किस तरह से हम लोग नेट बैंकिंग के थ्रू अपना जो बैंक का अकाउंट स्टेटमेंट है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें।